नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में जो आधारित है चर्चा, गपशप और कानाफूसी पर। तो चलिए शुरू करते हैं पावर सेंटर। हमारे यहाँ एक चीज़ हर कोई जानता है कि आपकी जो किस्मत है वो आपके कर्मों पर निर्भर करती है, और जब जब आप कोई निर्णय ऐसा लेते हैं तो उससे आपकी किस्मत प्रभावित होती है। सियासत में भी दारा सिंह चौहान एक ऐसा नाम है जिन्होंने जो निर्णय लिया था वो निर्णय उनका गलत साबित हुआ और फिर वो लौट के बुद्धू घर को आए। लेकिन घर को आने के बाद उनको घर के दरवाजे उनके लिए पूरी तरह से नहीं खुल पा रहे थे। आठ महीने का उनको लंबा इंतज़ार करना पड़ा। बार बार उनकी किस्मत मंत्री पद के दरवाजे पर आकर टकराती थी और लौट जाती थी। अब वो दरवाज़ा खुलने का वक्त आ गया है, क्योंकि दिनेश शर्मा जो एमएलसी थे वो राज्यसभा के मेंबर बन गए और उनकी खाली हुई सीट पर अब दारा सिंह चौहान एमएलसी बन गए हैं। बीजेपी ने उनको निर्विरोध विधान परिषद का सदस्य बनवा दिया है और लगभग जो दिनेश शर्मा का साढ़े तीन साल का कार्यकाल था वो अब दारा सिंह उस पर काम करेंगे। अयोध्या में कार्यक्रम चल रहा है। राम जन्मभूमि आंदोलन के बाद राम का भव्य मंदिर बन रहा है। भाजपा पूरे देश की पार्टी सरकार उसमें लगी हुई है। उसके बाद ये माना जा रहा है कि अब उत्तर प्रदेश के मंत्रिमंडल का विस्तार भी जनवरी के आखिरी तक हो जाएगा। दारा सिंह चौहान के साथ ही एक वनवास ओपी राजभर भी झेल रहे थे पिछले आठ महीने से। उनका कोई सीधा वास्ता इस मामले से नहीं था, लेकिन ओम प्रकाश राजभर दारा सिंह के नाते पहले उनके चुनाव में लगे रहे, वो चुनाव हार गए तो उसके नाते ये खींचता गया विस्तार, हर बार एक नई डेट आती रही, लेकिन मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हो पाया। तो महत्वपूर्ण बात यह है कि दारा सिंह पहले मंत्री थे भाजपा की सरकार में, योगी की सरकार में, चुनाव के समय इस्तीफा देकर समाजवादी में चले गए, चुनाव लड़े, जीत गए, विधायक बन गए, लेकिन जब सरकार नहीं बनी तो मन नहीं लगा, फिर उन्होंने भाजपा में संपर्क साधा, इस्तीफा दिया और उनको चुनाव लड़ाया गया, लेकिन इस बार वो गच्चा खा गए। उपचुनाव में वो हार गए समाजवादी पार्टी से और उनका मंत्री पद खटाई में पड़ गया।
दारा सिंह अपने साथ ओम प्रकाश राजभर को भी लटकाए रहे, वो भी दिल्ली और लखनऊ के बीच झूला झूलते रहे, लेकिन अब वो एमएलसी बने हैं और निर्वाचित हो गए हैं निर्विरोध, तो अब ऐसे में उनके मंत्री बनने का रास्ता साफ हो गया है। दारा सिंह अकेले नहीं हैं, उनके साथ भाजपा के भी कई नेताओं की किस्मत फंसी हुई थी। दारा सिंह के बहाने मंत्रिमंडल का विस्तार होता, ओम प्रकाश राजभर आते तो कुछ और नए लोगों को भी मंत्रिमंडल में शामिल किया जाना था, जो पिछली सरकार में मंत्री थे, अभी इस समय वेटिंग में हैं। आकाश सक्सेना एक नया चेहरा हो सकते हैं जो रामपुर से आजम खां को हराए हैं। इसके अलावा अशोक कटारिया जो पहले मंत्री रहे हैं, उनको भी नए मंत्रिमंडल में जगह मिलने की पूरी उम्मीद है। भाजपा नेताओं के नाम पर पहले भी कई बार मंथन कर चुकी है कि किसको किसको मंत्रिमंडल में लिया जाए। आठ जगहें खाली हैं, तो ऐसे में दारा सिंह चौहान और ओम प्रकाश राजभर, इन दोनों का तो जाना अब लगभग लगभग तय है, लेकिन इसके अलावा अशोक कटारिया, आकाश सक्सेना, इन लोगों के नाम भी चर्चा में हैं। श्रीकांत शर्मा पूर्व ऊर्जा मंत्री रहे हैं, उनका भी नाम जोरों से चल रहा है, उनको भी अगले मंत्रिमंडल में जगह मिलेगी। उसके बाद आते हैं सिद्धार्थनाथ सिंह, इलाहाबाद से विधायक हैं, योगी की पहली सरकार में वो मंत्री रहे हैं, इस बार भी वो मंत्री बनने की लाइन में हैं। सिद्धार्थनाथ के साथ साथ लखनऊ से सरोजनी नगर से विधायक हैं राजेश्वर सिंह, उनका नाम भी मंत्री पद की रेस में चलता रहता है और वो भी योगी सरकार में मंत्री पद हासिल कर सकते हैं। तो लखनऊ से एक और मंत्री राजेश्वर सिंह के रूप में उत्तर प्रदेश की सरकार में आ सकता है। तो ये गणित चल रही है, लेकिन 22 तारीख की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम मंदिर उद्घाटन के बाद अगला काम मंत्रिमंडल का विस्तार होगा। योगी सरकार हालांकि 1 फरवरी को पूरे मंत्रिमंडल के साथ अयोध्या में स्नान करने और दर्शन करने के लिए जा रही है, तो हो सकता है कि इस बार उसमें कुछ नए चेहरे हों, उससे पहले मंत्रिमंडल का विस्तार हो जाए और राजभर, दारा सिंह चौहान, आकाश सक्सेना, अशोक कटारिया और ऐसे तमाम श्रीकांत शर्मा, ये लोग भी मंत्री बनकर वहां दर्शन और पूजन करने जाएं।